कोरोना में खाते पीते वक्त एक जरूरी बात ये है कि ऐसा खाना खाएं जिससे आपकी इम्यूनिटी बढ़े मतलब आपके शरीर में रोगों से लड़ने की शम्ता को बढ़ाना इम्यूनिटी का यही मतलब होता है आप सभी ऐसे हल्दी खाने, सूप, सबजियां, अंडे वगेरे खा सकते हैं जिससे आपको ताकत पले मैंने आपसे पहले एक्सपीरिंस शेर किया था कि मुझे जब पेस वीवर और कोरोना के सिम्टम्स आये थे तब मैं केवल इसी टाइप का खाना खाती थी और अगर मन होता था तो रोटी या चावल भी खा लेती थी एक समय में पर डिनर में मोसली एक हफ़ते तक मैंने केवल हल्दी सबजीयों का सूप ही पिया उसमें बहुत सारा अधरक और लहसुन डाल के और काली मिर्च भी आप उसमें डाल सकते हैं उससे मुझे रिकवर होने में बहुत फाइदा मिला Wellness Mantra by Gunchen में आप सबका स्वावत है सबसे पहले रेसिपी है Vegetable Lentil Soup Red Split Lentil मतलब की लाल तूटी हुई मसूर दाल के 30 ग्राम में 10 ग्राम प्रोटीन होता है अब यह तो आपको याद ही होगा जैसा कि मैंने पहले भी बताया था हम सबको अपने प्रती किलोग्राम वजन के लिए हर दिन लगभग करीब 0.8 ग्राम प्रोटीन की सरुष होती है मतलब अगर आप 60 किलोग्राम के हैं तो आपको कम से कम एक दिन में 48 ग्राम प्रोटीन खा लेनी चाहिए ताकि आपकी मसल्स, हैर, स्किन और नेल्स सब कुछ हेल्दी रहें प्रोटीन अपनी बॉडी में और आपकी वेट लॉस में कैसे काम करता है वो आप इस उपर दिये हुए लिंक के वीडियो में देख सकते हैं तो इस फर्स फ्रेसिपी के लिए हमें जरूरत होगी आधा कप मतलब लगभग 80 ग्राम तूटी मसूर की लाल दाल इसके अलावा धेड़ सारी सबजियां जैसे की गाजर, फूल गोपी, ब्रॉक्टली, पीन्स, मतर, कॉन कॉन ओप्शनल है डायबेटिक्स के लिए इसके अलावा एक छोटा प्याज, चार से पाच कली लैसुन, एक छोटा अध्रक का टुकडा, दो छोटी हरी मिर्च और एक छोटा टमाटर यहां मैंने फ्रोजन सबजियां ली है, क्योंकि यह वीडियो उन लोगों के लिए है, जिनके पास खाना पकाने का समय नहीं है अगर आपके पास टाइम है, तो फ्रेशली कट सबजियां आप डेफिनेटली यूज कर सकते हैं यह सूप दो लोगों के दो मिल्स के लिए काफी होगा बस अब दाल अच्छे से धो के उबलने चढ़ा दीजे, इसमें सारी सबजियां डाल दीजे सरूरी नहीं कि आप सारी सबजियों के छोटे छोटे टुकडे करें क्योंकि सूप में अपने आप सारी सबजियां बाद में मैश हो जाएंगी एक उबाल आने पर इसमें बारी कटा हुआ प्याज, लहसुन, मिर्ची, अद्रक और टमाटर सब कुछ डाल कर करीब 10 मिनट धीमे आज पर पकने देजे फोड़ा सा नमक और थोड़ी पिसी काली मिर्च पूरा पकने पर डाल सकते हैं इस डिश की खासियत यह है कि इसमें जो धीमी आज पर सबजियों के साथ पकती है तो एक बहुत अच्छा सुन्धा पर आ जाता है जिससे दिल खुश हजाता है बस अब इसे धीमी आज पर चढ़ा के आप 10 मिनट अपना काम कर सकते हों और तब तक आपके डिश रेडी हो जाएगी है ना, इस बरी सिंपल डिश यहां मैं इसनी सारी सबजिया चाने के लिए जोर क्यों दे रही हूं क्योंकि सबजियां ही होती है जो आपके खाने में बुल्क देती है इसमें बर्पूर फाइबर्स, मिनरल्स, जैसे कि sodium, potassium, iron, bactisium और calcium होते हैं जो कि essential nutrients होते हैं और आपका शरीर खुद नहीं बना पाता है इसकी पूर्ती आपको अपने खाने या supplements के द्वारा ही करनी पड़ती है और यह तो आप जानते ही होंगे कि इन minerals and vitamins के बिना आपके hormones, immunity, energy कुछ भी सही से काम नहीं करता और सबजिया आपका digestion भी improve करती हैं इसके अलावा खाने में जो protein, carbohydrate और fats होते हैं उनको भी absorb करने में बहुत help करती हैं इसलिए सबजियां जरूर खाने चाहिए अब आप सोच रहे होंगे कि मैंने टमाटर क्यों डाला टमाटर में vitamin C होता है जो कि सबजियों में मौझूद iron के absorption में help करता है इसलिए इसे सूप में मिलाने से हमारी आतों में पोशक तत्वों का absorption बढ़ जाएगा इसके अलावा international health guideline के अनुसार आपकी plate में 50% सबजियां होनी चाहिए इसलिए सबजियां खाने का ये आपके लिए एक बहतरीन option हो सकता है